भाइयों एवं बहनों, शाना शाह की कहानियों में आपका स्वागत है। आज मैं आपको छप्पनवा फिफ्टी सिक्स संस्करण सुनाने जा रहा हूँ। कहानी में जज साहब के अद्भुत निर्विवाद न्याय पर प्रकाश डाला गया है। आगे, एक शहर में लगभग बारह वर्षीय बालिका बड़े स्टोर में ब्रेड पनीर की चोरी करती पकड़ी गई। स्टोर मालिक ने उसको पुलिस के हवाले कर दिया। नाबालिग को गिरफ़्तार कर एफआईआर लॉन्च की तथा चार्जशीट बना कोर्ट में पेश किया। जज साहब ने लड़की से पूछा, क्या तुमने चोरी की थी? लड़की ने जवाब में कहा हाँ कहकर सिर हिला दिया। जज साहब को दूसरा सवाल, क्या सामान चुराया? प्रत्युत्तर में लड़की ने कहा, ब्रेड और पनीर। जज साहब ने कहा, खरीद लेते। लड़की ने बताया, पैसे नहीं थे। जज साहब ने पूछा, घर में और कौन कौन है? लड़की ने बताया, केवल माँ। तो माँ से पैसे मांग लेती? लड़की ने बतलाया कि माँ कोठियों में हाउस कीपिंग का कार्य करती है। चार पाँच दिन से बीमार रहने के कारण आर्थिक स्थिति खराब हो गई। यह ब्रेड पनीर बीमार माँ को ही दवा से पहले खिलाने के लिए चोरी की थी। किसी से उधार मांग लेती। लड़की ने जवाब दिया कि सुबह से बीस लोगों से कहा था, लेकिन किसी ने भी सहायता नहीं की। जज साहब ने पुनः पूछा, तुम क्या करती हो? तो लड़की ने बतलाया कि एक कोठी में दो वर्ष से बच्ची की देखभाल का काम करती हूँ। एक दिन माँ को अस्पताल दिखाने को अवकाश लिया था, जिसके कारण मालिक ने नाराज़ होकर मुझे काम से निकाल दिया तथा बकाया पैसे भी नहीं दिए, कहा अगले माह ले जाना। फ़िलहाल बेरोजगार हूँ। स्टोर मालिक के बयानात के बाद जज साहब ने अपना निर्णय सुना है कि इस लड़की को इस हालत में पहुँचाने के लिए हम सब, यानी समाज ही जिम्मेदार है। गहन मुसीबत के समय किसी ने भी सहयोग नहीं किया। विषम परिस्थितियों में चोरी करने को मजबूर हुई। अतः इस समय चैम्बर में जितने व्यक्ति मुझ सहित उपस्थित हैं, प्रत्येक पर दस डॉलर जुर्माना लगाया जाता है। बिना जुर्माना भरे यहाँ से कोई भी व्यक्ति नहीं जा सकता।
आगे, स्टोर मालिक पर एक हज़ार डॉलर का जुर्माना किया जाता है। अन्यथा चौबीस घंटे में जुर्माना न भरने की स्थिति में कोर्ट स्टोर को सील करने का हुक्म देती है कि उसने एक भूखे बच्चे से गैर इंसानी सलूक करते हुए पुलिस के हवाले किया। जुर्माने की पूर्ण राशि इस बालिका को देकर कोर्ट बालिका से माफ़ी तलब करती है। निर्णय सुनाकर सजल नेत्रों से जज साहब ने दस डॉलर कलेक्शन बॉक्स में डाल अपने आँसू छुपाते चैम्बर से बाहर निकल गए। फैसला सुनाने के बाद कोर्ट में मौजूद लोगों की नेत्र भी सजल हो गई। लड़की भी रोती हुई जज साहब को बार बार देखी जा रही थी। चाणक्य ने कहा है कि यदि कोई भूखा व्यक्ति रोटी चोरी करता पकड़ा जाए तो उस देश के लोगों को इस व्यक्ति के कृत्य के लिए शर्म आनी चाहिए। यद्यपि धन से कई सारी सुख सुविधा हासिल कर सकते हैं, लेकिन सुकून सिर्फ़ अच्छे कर्मों से ही मिलता है। समाज कोई ऐसा मौका न दे कि कोई इस हद तक गिरकर अशोभनीय कृत्य करने पर मजबूर हो। समाज में स्वस्थ वातावरण बनाने में सभी का सहयोग अनिवार्य रूप से अपेक्षित है। बंधुओं, मेरी कहानी कैसी लगी? यदि रुचकर महसूस हो तो कृपया फॉलो करें। धन्यवाद।